जब बिहार में सरकार गिर रही थी तो एक बिहार सरकार का मंत्री दिल्ली में बिहार के लिए इन्वेस्टमेंट ला रहा था। एक ऐसा व्यक्ति जिसका नाम सैयद शाहनवाज हुसैन है, वो आदमी दिल्ली में बिहार में इन्वेस्टमेंट प्रमोशन ऑफिस खोल रहे थे ताकि कॉरपोरेट दुनिया के लोग बिहार में आकर इन्वेस्टमेंट करें और बिहार उद्योग के लिहाज से बहुत आगे बढ़े। आज जब सरकार गिर चुकी है, शपथ ग्रहण नए सरकार की हो चुकी है, तो हमने सोचा कि चलिए एक बार तो एक वीडियो बनाया जाए उस शाहनवाज हुसैन के लिए जो 9 फरवरी 2021 को बिहार में उद्योग मंत्री बनकर आते हैं और उसके बाद क्रांति आती है। तो ये कहानी है उस मझोला कद, गेहुआ रंग, क्लीन सेव के साथ घनी मूछों में मुस्कुराता आकर्षक चेहरा, कड़क क्रीज वाले बेहतरीन कुर्ता पैजामा के साथ बंद गले वाले चटक रंग की बंडी, हाथ में बढ़िया ब्रांड की घड़ी और बंडी के ऊपर जेब में डिजाइनर कलम रखने वाले शाहनवाज हुसैन की। ये शख्सियत है दक्षिणपंथी हिंदुत्व के प्रखर विचारधारा वाले भारतीय जनता पार्टी से, जो सबसे कम उम्र में केंद्रीय कैबिनेट मंत्री बन गए, केंद्रीय राज्य मंत्री बन गए, राज्य सरकार की कैबिनेट मंत्री बन गए, सांसद और विधान पार्षद रहे और ये एक गैर हिंदू चेहरे हैं। अटल आडवाणी के संघर्ष वाले सत्ता के दौर से मोदी शाह के प्रचंड राजनीतिक सत्ता के शीर्ष तक भाजपा को बेहद करीब से शाहनवाज हुसैन ने देखा है। आज हुसैन साहब को अचानक याद करने के पीछे एक ठोस वजह है। कल बिहार में सत्ता परिवर्तन के लिए जो कुछ भी हुआ उस पर पूरे देश की निगाहें टिकी थी। सत्ता परिवर्तन या यूं कहें कि सत्ता हस्तांतरण में हुए सियासी उथल-पुथल के बीच बिहार में शानदार तरीके से योजनाबद्ध चल रहे औद्योगिक विकास पर अचानक से ब्रेक लग गया। शाहनवाज हुसैन ने 9 फरवरी 2021 को बिहार में बतौर उद्योग मंत्री के रूप में कार्यभार संभाला। वो बिहार के औद्योगिक विकास के लिए तत्पर थे। बिहार में कुल दस हजार करोड़ के निवेश का प्रस्ताव आया है, जिसमें लगभग छह हजार करोड़ रुपए सिर्फ एथेनॉल के लिए है। हुसैन साहब कुटीर उद्योग के विकास के लिए भी तत्पर थे, चाहे वो कुटीर उद्योग का बेतिया मॉडल हो या भागलपुर के रेशम उद्योग का मसला हो या किसी सुदूर क्षेत्र में बनने वाले शिप के बटन का मुद्दा, सबों के सर्वांगीण विकास और आर्थिक उन्नति के लिए वो लगातार काम कर रहे थे। बिहार में औद्योगिक उन्नति के लिए सबसे पहले जरूरी है कि व्यापार का माहौल बने, बड़े कॉरपोरेट को विश्वास में लिया जाए, संसाधन को उपलब्ध कराया जाए, सिंगल विंडो पेपर वर्क हो, फ्लेक्सिबल गवर्नमेंट पॉलिसी हो और सुरक्षा मुहैया कराई जाए। उल्लेखनीय है कि श्री हुसैन इन चीजों को बखूबी समझते थे तथा इसी फॉर्मूले पर काम भी कर रहे थे। आप जब गौर से देखेंगे तो औद्योगिक भूमि को वर्गीकृत करने, बियाडा के जमीन की उपलब्धता में चार दीवारी, बिजली, पानी, अग्निशमन इत्यादि के लिए हुसैन साहब ने क्या लाजवाब फुर्ती दिखाई है। हुसैन साहब बिहार में एंटरप्रेन्योरशिप बढ़ाने, युवा उद्यमिता योजना को धरातल पर लाने और बड़े-बड़े कॉरपोरेट के लिए रेड कारपेट बिछाने में मशरूफ थे। विडंबना तो देखिए, जब बिहार में सत्ता बदलने का खेल चल रहा था, उसके चंद घंटे पहले तक हुसैन साहब दिल्ली में कॉरपोरेट सेक्टर को बिहार में लाने में व्यस्त थे। हुसैन साहब ने अपने अल्प मंत्री काल में बिहार जैसे पिछड़े राज्य के औद्योगिक विकास के लिए जो नजीर पेश की है, उसे पार कर पाना किसी भी नए उद्योग मंत्री के लिए बेहद मुश्किल चैलेंज होगा। बहुत से लोगों का यह कहना है कि चाहे सरकार किसी की भी रहे, शाहनवाज हुसैन को ही उद्योग मंत्री बनाया जाना चाहिए। हालांकि महागठबंधन सरकार तो हर हाल में चाहेगी कि शाहनवाज हुसैन मंत्री बने रहे। इसके पीछे एक खास वर्ग की मजबूत सियासत और एक कर्मठ और विजनरी मंत्री, दोनों उद्देश्य पूरे हो जाएंगे। जहां तक मेरी समझ है, शाहनवाज हुसैन ऐसा नहीं करेंगे। वो एक खास विचारधारा, संगठन और दल के प्रति बेहद समर्पित हैं। कुल मिलाकर देखें तो शहनवाज जी की स्थिति वही हो जाती है जो रघुवंश बाबू की चौदहवीं लोकसभा में मनमोहन सिंह वाली यूपीए दो की सरकार के समय में हुई थी। याद कीजिए, तेरहवीं लोकसभा के बाद मनमोहन सिंह के नेतृत्व में बने यूपीए वन के रघुवंश बाबू ने बतौर ग्रामीण विकास मंत्री के रूप में लाजवाब काम किया और पूरे देश का ध्यान अपनी तरफ खींचा। मनरेगा रघुवंश बाबू के दिमाग की उपज थी। पांच साल बाद देश में चौदहवीं लोकसभा का चुनाव होता है और मनमोहन सिंह प्रचंड बहुमत के साथ यूपीए दो के रूप में फिर से सत्ता संभालते हैं। रघुवंश बाबू के कामों से प्रभावित मनमोहन सिंह यूपीए दो में भी रघुवंश बाबू को अपने मंत्रिमंडल में शामिल करना चाहते थे, परंतु अपने सिद्धांत और दल के प्रति समर्पित रघुवंश बाबू ने विनम्रता के साथ मनमोहन सिंह के आगे हाथ जोड़ लिए। इसके पीछे कारण था कि रघुवंश बाबू की पार्टी अपने चार सांसदों के साथ सरकार से बाहर थी। आपके लिए हमेशा अफसोस रहेगा शहनवाज जी, अगर आप होते तो बिहार उद्योग के लिहाज से वाकई बहुत आगे जाता। और जिस दिन आपने ये बयान दिया कि हम फ्लाइट में बैठे थे तो उद्योग मंत्री थे और जब फ्लाइट लैंड की तो हम उद्योग मंत्री नहीं थे क्योंकि सरकार गिर चुकी थी, तो लगा मानो बिहार के लोगों की वो आकांक्षाएं भी कहीं खो गई जो आपके आने से वापस आ गई थी। बहरहाल महागठबंधन की सरकार के पास अगर थोड़ा भी ईमान होगा तो आपको उद्योग मंत्री जरूर बनाया जाएगा। कैसी लगी आपको स्टोरी कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। बाकी मेरा नाम prashant rai है, आप janta junction देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।